पच्छिम बंगाल के राजभवन में राजपाल सीवी आनंद बोस के आने से तिन्मुल कॉंग्रेस की सरकार और राजभवन के दर्मयान दुस्मनी की खड़ी दिवार गिर चुकी है इस्टेट एजुकेशन मिनिस्टर ब्रातोबासू ने राजभवन में राजपाल सीवी आनंद बोस के सामने इस बात की वजाहत करते हुए कहा है कि अबनबनो और गवर्नर हाउस के दर्मयान कोई मदभेद नहीं है याद रहे कि जब राजपाल जगदीब धंकर थे तो उस दोरान वो अपने शोला बयानबाजी के वज़े से ममताबैनेश जी की सरकार का जीना मोहाल कर रखा था यहाँ तके उनके बयानबाजी के सबब युनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी इनके दावत को कुबूल करना गवारा नहीं करते और मिटिंग में अक्सर सीटे खाली रहती थी मगर आज राजभवन में उल्टी गंगा बहती देखी गई जहां राजपाल सीवी आनंद बोज के दावत पर पच्छिम बंगाव के कुल 31 युनिवर्सिटी के वाइस चांसलरों के आने से राजभवन खिल उठा इस मिटिंग में वाइस चांसलरों के साथ स्टेट एजुकेशन बोड के अधिकारी भी शामिल रहें इस मिटिंग में एजुकेशन डिपार्टमेंट के बेतरी के लिए दिली से किस तरह से फंड लाया जा सकी और कई एक एहम मुद्व पर तबादला ख्याल भी किया गया याद रहे है कि एक्स राज जिपाल जगदीब धंकर के दौर मेरा गवर्नर हाउस में बेशुमार बिल अट्की रही जैसे कि हौड़क और प्रोशन के एलेक्सिन को लेकर या फिर ममता बैनर जी के वाइस चांसलर का मामला इस तरह कि कई बेशुमार बिल अटके नहीं जिसका अब दक कोई हल नहीं हो पाया है इमकान लगाया जा सकता है कि नए राज़पाल सीवी आनंद बोस के आने से वो तमाम बिल की परिशानियों का हल निकलना मुंकिन है आजकेर मीटिंगेर जुदी मूल निजश की होते हुए ताहले आपना देर मतो कोरे बोलते बीरोद नौई शमुन नौई इटे यह हुंते के दे दप्तर संगे राज़पाल नेर आगामी दिने बलुप्रशु अत्पर्च पुर्णों इचे बे जारी थाग्व पचिम बंगाव के राज़पाल सीवी आनंद बोस के आने से तिन्मुल कॉंग्रेस की सरकार और राज़पावन के दर्मयान दुश्मनी की खड़ी दिवार गिर चुकी है इस्टेट एजुकेशन मिनिस्टर ब्रातो बासु ने राज़पावन में राज़पाल सीवी आनंद बोस के सामने इस बात की वजाहत करते हुए कहा है कि अब नबनो और गवर्नर हाउस के दर्मयान कोई मदभेद नहीं है याद रहे कि जब राज़पाल जगदीब धंकर थे तो उस दोरान वो अपने शोला बयानबाजी के वज़े से ममताबैनेश जी की सरकार का जीना मोहाल कर रखा था यहाँ तक के उनके बयानबाजी के सबब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी इनके दावत को कुबूल करना गवारा नहीं करते और मिटिंग में अक्सर सीटे खाली रहती थी मगर आज राजभवन में उल्टी गंगा बहती देखी गई जहां राजपाल सीवी आनंद बोज के दावत पर पच्छिम बंगाव के कुल 31 यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलरों के आने से राजभवन खिल उठा इस मिटिंग में वाइस चांसलरों के साथ स्टेट एजुकेशन बोड के अधिकारी भी शामिल रहें इस मिटिंग में एजुकेशन डिपार्टमेंट के बेतरी के लिए दिली से किस तरह से फंड लाया जा सकी और कई एक एहम मुद्व पर तबादला ख्याल भी किया गया याद रहा कि एक्स राजजपाल जगदीब धंकर के दौर मेरा गवर्नर हाउस में बेशुमार बिल अटकी रही जैसे कि हॉड़क और प्रोशन के एलेक्सेन को लेकर या फिर मम्ता बैनर जी के वाइस चांसलर का माम ला इस तरह कि कई बेशुमार बिल अटकी जिसका अब दक कोई हल नहीं हो पाया है इमकान लगाया जा सकता है कि नए राजपाल सीवी आनंद बोस के आने से वो तमाम बिल की परिशानियों का हल निकलना मुम्किन है आजकेर मीटिंगेर जुदी मूल निज्जाश की होते है ताहले आपना देर मतो कोरे बोलते बीरोद नौई शमुन नौई इटे याखुन तेके दे दफ्तरे संगे राजपालनेर आगामी दिने बलोप्रशु एमका आत्पर्चु पुर्णोईचे बे जारी था